नमस्कार दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक और पोर्टफोलियो के ऊपर। तो जिनका ये पोर्टफोलियो तो ये प्राइवेट कंपनी में जॉब करते एंड अपना इन्वेस्टमेंट इन्होंने स्टार्ट किया अगस्त 2021 से। तो इन्होंने बताया कि ये इस पोर्टफोलियो को 10 से लेके 15 साल के लिए होल्ड करने वाले एंड 10 से लेके पंद्रह हज़ार का एसआईपी करेंगे फॉर नेक्स्ट फाइव ईयर, यानी कि पाँच साल के लिए एसआईपी करेंगे एंड टोटल पंद्रह साल तक अपने पोर्टफोलियो को कंटिन्यू करेंगे। देन इन्होंने बताया दैट इसके अलावा आठ हज़ार का एसआईपी भी ये करते म्यूचुअल फंड्स में एंड then after fifteen years कितना वेल्थ ये टोटल क्रिएट कर सकते, कौन से स्टॉक को पोर्टफोलियो से निकाल देना चाहिए, कैसे पोर्टफोलियो को और बेटर बनाया जा सकता है, वो इनका क्वेश्चन है। तो चलिए देख लेते कि कैसा पोर्टफोलियो इन्होंने बना है। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है four lakh sixty seven thousand का एंड करेंटली पोर्टफोलियो का size four lakh ninety one thousand का बन चुका है, यानी कि अभी इनको अपने पोर्टफोलियो के ऊपर पाँच परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट, यानी कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है। इनके पोर्टफोलियो में टोटल एटीन कंपनीज है। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है आरती इंडस्ट्रीज, 32,900 का इन्वेस्टमेंट है, छः परसेंट का करेंटली हो रहा है लॉस। कंपनी की अगर बात करें तो कंपनी बहुत अच्छा है एंड बेंजीन के अंदर अगर देखेंगे तो मास्टरी कंपनी ने कर रखा है, ग्लोबली कंपनी का बहुत अच्छा एंड लीडरशिप पोजीशन है। तो आरती इंडस्ट्रीज को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। एंड आज हमारे मेन चैनल पे यानी कि Guide to Investing चैनल पे हमने एक वीडियो पोस्ट किया कि आरती इंडस्ट्रीज के अंदर दो बिजनेस डिवीजन इनका मेनली, एक तो इनका केमिकल का बिजनेस है स्पेशलिटी केमिकल का, एंड दूसरा है इनका फार्मा का बिजनेस। तो फार्मा के बिजनेस के ऊपर हमने डिटेल में आज के दिन वीडियो पोस्ट कर दिया, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो जाके देख सकते हो, क्योंकि बहुत ही जल्द इधर पे डीमर्जर होने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी एस्ट्रल, 33,000 का इन्वेस्टमेंट है, 9% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। कंपनी की अगर बात करें तो बहुत अच्छा कंपनी, लीडर कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म में एस्ट्रल को आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है बजाज फाइनेंस, 11,600 का इन्वेस्टमेंट है, 25% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। बहुत ही अच्छा एंड क्वालिटी कंपनी अपने पिक किया है, तो स्ट्रॉन्ग है, लॉन्ग टर्म के लिए बजाज फाइनेंस को भी होल्ड कर सकते हो ईजिली। देन इनके पास है बर्जर पेंट, 48,900 का इन्वेस्टमेंट है, 6% का हो रहा है इनको लॉस, बट कंपनी की अगर बात करें तो स्ट्रॉन्ग है एंड कंसिस्टेंट है, तो बर्जर पेंट को भी आप आसानी से लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है कैम्प्स, तो कैम्प्स में 17,300 का इन्वेस्टमेंट है, 22% का हो रहा है इनको लॉस। तो कैम्प्स अच्छा कंपनी ज़रूर है, बट जैसे मैंने आपको बताया था कि C D S L CAMS ये जो कैपिटल मार्केट वाले कंपनीज है, तो इनके रेवेन्यू थोड़ा सिक्लिकल हो सकते, सिक्लिकल इन द सेंस कि जब मार्केट अच्छा करेंगे तो ये भी कंपनीज बहुत अच्छा करेंगे, एंड जब मार्केट अच्छा नहीं करेगा या बेयर मार्केट आएगा या मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आएगा तो इन कंपनीज के रेवेन्यू में फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी रेवेन्यू जो है वो मार्केट लिंक्ड होता है। ओके, मार्केट के मूड के ऊपर इनका रेवेन्यू डिपेंड करता है, क्योंकि मार्केट के ऊपर, मार्केट के मूड के ऊपर डिपेंड करके जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वो निवेश भी करते। जब बाजार बुलिश होता है तो ज़्यादा लोग इन्वेस्ट करते एंड जब मार्केट बेयरिश होता है तो लोग पैसा निकाल लेते, जिससे इन कंपनीज को फायदा नहीं होता है उस टाइम पे।
देन इनके पास है डीमार्ट, फोर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। बहुत अच्छा, बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी इन्होंने पिक किया है। तो डीमार्ट को आप लॉन्ग टर्म के लिए ईजिली होल्ड कर सकते हो क्योंकि कंसिस्टेंट कंपनी है। एंड जैसा कि सीईओ ने बताया कि आसानी से ट्वेंटी ईयर्स तक रिलायंस रिटेल, डीमार्ट ये कंपनीज बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं एंड कंसिस्टेंट ग्रोथ पोस्ट कर सकते हैं। एंड अब कंपनी ने बोला कि अपने जो स्टोर के अकाउंट है वो पाँच गुना कंपनी कर देगा। एंड टाइम फ्रेम तो बताया नहीं है कि पाँच साल, दस साल, बीस साल में करेंगे, बट करेंगे ज़रूर। देन इनके पास है H D F C bank, thirty thousand का इन्वेस्टमेंट, ट्वेंटी वन परसेंट का प्रॉफिट, बहुत अच्छा कंपनी एंड स्ट्रॉन्ग है, वैल्यूएशन काफ़ी रिजनेबल है। तो आप कह सकते हो कि डाउन साइड रिस्क काफ़ी कम हो जाता है H D F C bank में। तो लॉन्ग टर्म के लिए easily H D F C bank को आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है एच डी एफ सी लाइफ, पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, पंद्रह परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। तो H D F C life की अगर बात करें तो कंपनी अच्छा है, सेक्टर अच्छा है, बट सेक्टर में इस टाइम पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट थोड़ा कम हो गया कोविड आने के बाद, क्योंकि जो आप कह सकते हो कि लाइफ इंश्योरेंस वाले कंपनीज उनके क्लेम्स काफ़ी बढ़ गए हैं। बट अगर देखा जाए तो पेनिट्रेशन स्टिल काफ़ी कम है इंडिया में बाकी ग्लोबल कंट्रीज से, ग्लोबल एवरेज नंबर से। तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के बारे में सोचा जा सकता है, बट हाँ थोड़ा पेन हो सकता है शॉर्ट टर्म में, बट लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया कंपनी है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी है आईसीआईसीआई बैंक, बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, 73% का काफ़ी शानदार प्रॉफिट हो रहा है इनको, अच्छे लेवल पे इन्वेस्टमेंट किया है, बहुत ही अच्छा बैंक है। एंड नया मैनेजमेंट आने के बाद कंपनी जो है बहुत अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है। एंड ग्रोथ पैरामीटर्स के अंदर अगर देखेंगे तो आईसीआईसीआई बैंक एचडीएफसी बैंक को पीछे भी छोड़ा है, तो इंटरेस्टिंग है, अच्छा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, अच्छा प्रॉफिट है, लॉन्ग टर्म के लिए ईजिली आप होल्ड कर सकते हो। देन है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, थर्टी फोर परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। अभी आई एक्स के बिजनेस के ऊपर अगर बात करें तो बिजनेस अच्छा है and still company monopoly status जो है वो एंजॉय करता है। बट अभी एक न्यूज़ निकल कर आया था कि थर्ड प्लेयर अभी इस बिजनेस में आने वाला है। अभी तक दो ही खिलाड़ी है एंड उनमें से 95% तो आई एक्स के पास है मार्केट शेयर। तो तीसरा जो खिलाड़ी आएगा तो वो कैसे मार्केट शेयर आई एक्स से गेन कर लेगा वो देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। बट बिजनेस वाइज बहुत अच्छा है, ग्रोइंग कंपनी है, होल्ड अप कर सकते हो। देन इनके पास है इन्फोसिस, चौबीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, बाईस परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट, बहुत ही अच्छा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड आईटी सेक्टर में ग्रोथ काफ़ी लंबे टाइम के लिए सस्टेन करेगा, तो इन्फोसिस को भी आप होल्ड कर सकते हो। देन इनके पास है जुबिलेंट फूड, तेरह हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट, बहुत अच्छा कंपनी, ग्रोइंग कंपनी, जो एक्सपांशन है वो कंपनी में चल रहा है एंड मिड टर्म में कंपनी काफ़ी बुलिश है। एंड कंपनी ने बताया, जैसे डीमार्ट ने बताया कि पाँच गुना वो अपने स्टोर के काउंट को कर देंगे, सेम जुबिलेंट फूड ने भी बताया कि वो अपने स्टोर के काउंट को तीन हज़ार तक लेकर जाएंगे। अभी कितना है, अभी डेढ़ हज़ार है, उसको डबल वो कर देंगे। जुबिलेंट फूड के बाद इनके पास है मुथूट फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस में तेईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, बाईस परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। सो, अभी मुथूट फाइनेंस का जब रिजल्ट निकल कर आया था स्टॉक में एक दिन के अंदर दस परसेंट का काफ़ी बड़ा गिरावट हुआ था, दस या बारह परसेंट। तो उस टाइम पे हमने मुथूट फाइनेंस को डिटेल में कवर किया था, कंपनी के मैनेजमेंट को कवर किया था कि मैनेजमेंट क्या बोल रहा है एंड रिजल्ट क्या है, आप क्या कर सकते हो। तो बहुत बड़ा वीडियो हो गया था समझाते समझाते, बट सिंपली अगर आपके पास टाइम है, ओके, अगर आप पाँच दस साल तक इस कंपनी को दे सकते हो तो मेरे हिसाब से you can hold and continue. बाकी एक काम आपकी जगह होता तो मैं ज़रूर करता कि मुथूट फाइनेंस में बजाज फाइनेंस से ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करता, क्योंकि बजाज फाइनेंस में आपने इन्वेस्टमेंट किया है ग्यारह हज़ार छः सौ का, अपने कैंप्स में इन्वेस्टमेंट कितना किया है, तो अपने कैंप्स में सत्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया है। अगेन बजाज फाइनेंस में इससे भी कम एलोकेशन, एंड मुथूट फाइनेंस में अपने इन्वेस्टमेंट की है तेईस हज़ार का। तो पर्सनली अगर बताऊँ तो मेरा ये खुद का यहाँ पे आप कह सकते हो इंटरेस्ट है कि मुझे बजाज फाइनेंस थोड़ा बेटर लगता है मुथूट फाइनेंस एंड कैम्प से, तो मैं होता तो इन दोनों कंपनी से ज़्यादा एलोकेशन बजाज फाइनेंस में प्रोवाइड करने की कोशिश करता। वहाँ पे रिस्क भी कम है एंड वो कंपनी वो काफ़ी एग्रेसिवली ग्रो कर रहा है, ओके। एंड, uh, उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है पॉलीकैब। पॉलीकैब में तेईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, पाँच परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। कंपनी बहुत अच्छा है, स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड ग्रोइंग कंपनी है, होल्ड अप कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। देन ये रिलैक्सो फिफ्टी फोर थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का हो रहा है लॉस। कंपनी स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, अभी थोड़ा हेडविंड चल रहा है, रॉ मेटल का प्राइस भी काफ़ी बढ़ गया है, बट अगर एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ रनवे आप देखेंगे तो वो तो है रिलैक्सो में, क्योंकि जो कंज्यूमर वाले कंपनी से, रिटेलर वाले कंपनी से यहाँ पे ग्रोथ काफ़ी लंबा सस्टेन करता है। देन नेक्स्ट इनके पास है रिलायंस, 9200 का इन्वेस्टमेंट, 126% का प्रॉफिट। अगर आपने लास्ट ईयर से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया तो रिलायंस में आपका पैसा डबल कैसे हो गया, पहला क्वेश्चन तो ये निकल कर आता है। ठीक है, अगर आपने इधर पे पहले इन्वेस्टमेंट किया तो बहुत अच्छा काम किया एंड बहुत ही अच्छा कंपनी आपने पिक किया रिलायंस, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो, डिफेंसिव काइंड ऑफ स्टॉक है। देन इनके पास है एस बी I card and सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट है, तीन परसेंट का अभी तो लॉस है, बट अगेन कंपनी अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, होल्ड अप कर सकते हो, बट कहीं ना कहीं पे पीएसओ कंपनी है तो इधर पे भी मैं होता तो एक एलोकेशन मैं बजाज फाइनेंस में देता ना, उसका एलोकेशन मैं शायद से एस बी I card में देने की कोशिश करता। देन इनके पास है टाइटन कंपनी, चौदह हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट है, सोलह परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। तो कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अच्छा कंपनी है, तो टाइटन में भी आप चाहो तो एलोकेशन को इंक्रीज कर सकते हो एंड बीस तीस हज़ार का एलोकेशन चाहो तो आप टाइटन कंपनी में दे सकते हो, देने के बारे में सोच सकते हो, राइट। तो दोस्तों ये है इनका पूरा पोर्टफोलियो। तो ओवरऑल पोर्टफोलियो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। सबसे पहले तो जो नंबर ऑफ स्टॉक्स है वो ठीक ठाक है, अठारह स्टॉक है, एंड जो कंपनीज है वो भी अच्छे कंपनीज है and fundamentally sound and strong companies है। बट एलोकेशन मुझे थोड़ा यहाँ पे लगता है कि जो अच्छे एंड स्ट्रॉन्ग वाले कंपनीज है वहाँ पे ज़्यादा देना दिया जा सकता था, लाइक बजाज फाइनेंस में ही ज़्यादा दिया जा सकता था। DMart, H D F C bank and Berger paint में तो अच्छा खासा एलोकेशन इन्होंने दे रखा है एंड, uh, बाकी अच्छा ही है। एंड इन्फोसिस में भी चाहो तो एलोकेशन थोड़ा इंक्रीज कर सकते हो, आईसीआईसीआई बैंक में भी इंक्रीज किया जा सकता है। तो ये अच्छे वाले बैंक से एंड अच्छे वाले कंपनीज है। तो अच्छे कंपनी में ज़्यादा एलोकेशन देने से सिंपली क्या होता है कि आपका रिस्क पोर्टफोलियो से कम होता है। अभी अभी सबका पोर्टफोलियो एक जैसा होना चाहिए ऐसा ज़रूरी नहीं है, आपका रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी दूसरे से अलग हो ही सकता है, हो सकता है कि आप दूसरे से ज़्यादा रिस्क ले सकते हो, बट मैं ये चीज़ बताता हूँ ये सोचकर कि आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है एंड एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाना है अच्छा रिटर्न कमाने के लिए, ओके। तो वो अगर करना है तो मैक्सिमम एलोकेशन 50-60% आप लार्ज कैप में, उसके बाद मिड एंड स्मॉल कैप में आप धीरे धीरे करके प्रोवाइड कर सकते हो एलोकेशन, राइट।
आपके हिसाब से दोस्तों इनके पोर्टफोलियो में अभी भी क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, आप चाहो तो इनको कमेंट करके बता सकते हो। ऑलरेडी जो अच्छे खासे एंड क्वालिटी वाले कंपनीज है वो इनके पोर्टफोलियो में एग्जिस्ट करते। इसके अलावा आप चाहो तो V B L, Divi's lab, then Happiest Mind, L T I जैसे कंपनी को भी स्टडी कर सकते हो। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में आप अपने पोर्टफोलियो के थ्रू कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते। तो टोटल इन्वेस्टमेंट या आप कह सकते हो पोर्टफोलियो का जो साइज है वो है फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड का। अगर इसके ऊपर इनको 18% का एवरेज रिटर्न मिले एंड 5 साल के बाद ये जो पोर्टफोलियो का साइज है ये बन जाएगा 11.2 Lakh रुपीज़ का। 5 साल का कैलकुलेशन हमने क्यों किया, क्योंकि इन्होंने बताया कि एसआईपी करेंगे दस पंद्रह हज़ार का एंड वो 5 साल के लिए होल्ड यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो 10,000 का ही मान लेते हैं लोअर फिगर में कि 10,000 का एसआईपी आप करते हो, 18% का रिटर्न वहाँ पे भी अगर मिलता है एंड 5 साल तक होल्ड करते हो अपनी सॉरी एसआईपी को कंटिन्यू करते हो एंड होल्ड करते हो तो उसके थ्रू 9.76 Lakh का जो वैल्यू है वो क्रिएट होकर आ रहा है, ओके। तो ऑलमोस्ट मोटा मोटी कहा जा सकता है कि 20-21 Lakh का जो वेल्थ है आप क्रिएट कर सकते हैं आफ्टर 5 ईयर्स। एंड उसके बाद यहाँ पे टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट हमने इधर पे ले लिया है 21 Lakh का, ओके, क्योंकि ग्रो में हम 10 Lakh से ज़्यादा फिगर ले नहीं सकते, तो इधर पे 21 Lakh का फिगर लिया एंड 18% का एवरेज रिटर्न एंड 10 साल तक अगर आप उस पोर्टफोलियो को होल्ड करते हो और इन्वेस्टमेंट नहीं सिर्फ होल्ड करते हो तो इक्विटी इन्वेस्टमेंट के थ्रू आप 1.1 करोड़ का वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं आफ्टर 15 ईयर्स, ओके। 5 साल तक एसआईपी, उसके बाद 10 साल तक सिर्फ होल्ड और इन्वेस्टमेंट नहीं, तो 1.1 करोड़ का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हैं थ्रू योर इक्विटी इन्वेस्टमेंट। इसके अलावा इन्होंने बताया कि ये एसआईपी भी इन्वेस्टमेंट करते एंड कितने का करते, यहाँ पे 8,000 का इन्वेस्टमेंट करते तो इसको 8,000 कर देते, तो 8,000 का एसआईपी एंड इधर पे अगर यहाँ पे 15% का एवरेज रिटर्न लेते हैं, मुझे नहीं पता कि कौन से म्यूचुअल फंड में आप करते हो, बट निफ्टी एंड सेंसेक्स का जो एवरेज रिटर्न है वो 14-15% तक रहा है। एंड इसको अगर 15 साल तक ही आप होल्ड करते हो तो इस इन्वेस्टमेंट के थ्रू 54 Lakh का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि दोनों को अगर हम मिला दें तो ऑलमोस्ट 1.6 और 7 करोड़ का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हैं आफ्टर, आफ्टर 15 ईयर्स, ओके। तो दोस्तों ये था आज का हमारा portfolio review का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.